मुग़ल साम्राज्य में अकबर और औरंगजेब दो ऐसे शासक हुए जिन्होंने सल्तनत के लिए दो विरोधाभासी काम किए। अकबर ने जहां मुगलों का पताका पूरे भारत में पहुंचाया, वहीं औरंगजेब ने इस साम्राज्य को रसातल में पहुंचाने का बीज बोया, जिसका नतीजा आगे चलकर इस साम्राज्य की समाप्ति के रूप में सामने आया। दोनों ने भारत पर लगातार पचास सालों तक राज किया। आइए जानते हैं अकबर और औरंगजेब में बेहतर शासक कौन था। शाहजहां के शासनकाल को मुग़ल साम्राज्य का स्वर्णयुग भी कहा जाता है। औरंगजेब को विरासत में एक समृद्ध हिंदुस्तान मिला, लेकिन इसके विपरीत अकबर को शासक बनने के लिए अपने और पराये दोनों से जूझना पड़ा। अकबर को जब सल्तनत मिली तो वो केवल तेरह साल का था। बैरम खान के अलावा कुछ महिला मंडली थी जो शासन पर काबिज थी। इससे निपटने के लिए अकबर को काफी मशक्कत करनी पड़ी, जबकि औरंगजेब ने जब चालीस साल की उम्र में गद्दी संभाली तो परिस्थिति पूरी तरह उसके अनुकूल थी। विशाल सेना, विपुल शाही खजाना और युद्ध का लंबा तजुर्बा, ये औरंगजेब की पूंजी थी। लेकिन औरंगजेब ने इस अनुकूल परिस्थितियों को अपने कट्टर चरित्र के कारण अपने खिलाफ कर लिया। अकबर जितना उदार था, औरंगजेब उतना ही कट्टर। औरंगजेब ने बड़ी कट्टरता से अकबर के खड़े किए गए साम्राज्य को बिगाड़ने का काम किया, जिसमें उसे विनाशकारी सफलता हासिल हुई। अकबर की नीतियां जहां समन्वयवादी थीं, वहीं औरंगजेब की सोच ही विध्वंस की थी। औरंगजेब के ऐसे व्यक्तित्व की सबसे बड़ी वजह उसकी परवरिश थी। बचपन में ही उसे जहांगीर ने शाहजहां की नकेल कसने के लिए अपने पास बंदी बनाकर रखा था। शाहजहां को गद्दी मिलने के बाद उसे मुक्ति मिली। औरंगजेब बचपन से ही कट्टर मुल्लों की सोहबत में आ गया, जिन्होंने उसे सिखाया कि इस्लाम से बेहतर दुनिया में कुछ नहीं है। पूरी जिंदगी औरंगजेब इसी उसूल को लागू करने में जुटा रहा, और वो भी तलवार के बल पर। इसके विपरीत अकबर बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन वो विद्वानों की संगति पसंद करता था। ज्ञान जुटाने के मामले में उसने धर्म की परवाह नहीं की। आखिरी दिनों में अकबर लगभग हिंदू बन चुका था, जबकि औरंगजेब आखिरी दिनों में इस्लाम की सीख से भी आगे निकल चुका था। कुल मिलाकर देखें तो अकबर के मुकाबले औरंगजेब एक असफल शासक साबित हुआ, जिसने मुग़ल साम्राज्य को पतन की ओर धकेल दिया। बाकी काम उसके निकम्मे वारिसों ने पूरा कर दिया।